गुजरात टाइटंस और मुंबई इंडियंस दोनों का जो मुकाबला है वो थोड़ी देर में स्टार्ट होने वाला है। Qualifier 2 का मुकाबला है। जो भी टीम जीतेगी मुकाबला वो चेन्नई सुपर किंग के साथ खेलेगी फाइनल। लेकिन Playing 11 क्या होने वाले है, क्योंकि दोनों की जो Playing 11 है वो बहुत ही खास होने वाले है, क्योंकि दोनों जो टीम है वो काफ़ी ज़बरदस्त टीम है। और IPL 2023 में दोनों टीमों ने साथ में दो मुकाबले खेले हैं, जिसमें से एक में जो जीत है वो रोहित शर्मा की टीम को मिला है और एक में जो जीत है वो गुजरात टाइटंस यानी हार्दिक पांड्या की टीम को मिला है। पहला जो मुकाबला खेली गई थी IPL 2023 में गुजरात टाइटंस और मुंबई इंडियंस के बीच में, जिसमें से जो पहला, जिसने पहली बल्लेबाजी करी थी गुजरात टाइटंस की टीम ने पहले बल्लेबाजी करते हुए 55 रनों से मुकाबला जीता था। और वहीं जब दूसरा मुकाबला हुआ उसमें से मुंबई इंडियंस ने पहले बल्लेबाजी करते हुए 27 रनों से मुकाबला जीती। तो देखा जाएगा कि जो भी टीम पहले मुकाबला, जो, जो भी टीम पहले टॉस जीतती है वो बल्लेबाजी का फैसला करना चाहेगी, क्योंकि गुजरात टाइटंस और मुंबई इंडियंस में दोनों टीमों में से जिस टीम ने पहले मुकाबला, मुकाबले को खेला है, जिसने पहले बल्लेबाजी किया है, उस टीम ने बल्लेबा-, बल्लेबाजी के साथ मैच को भी जीता है। तो चलिए देखते हैं कि आखिरकार क्या होता है। जो भी टीम जीतेगी वो सबसे पहले जाएगी बैटिंग की, और अगर बैटिंग चूज़ करेगी, क्योंकि ऐसा ही रिजल्ट हुआ है। और वहीं Playing 11 के बारे में आप लोगों को बता देते हैं कि दोनों टीम की जो Playing 11 है वो क्या रहेगी, जो बेहतरीन Playing 11 है। सबसे पहले गुजरात टाइटंस के बारे में अगर आप लोग के बीच बात करें तो शुभमन गिल, रिद्धिमान साहा, हार्दिक पांड्या, दर्शन शानाका, डेविड मिलर, राहुल तेवतिया, रशीद खान, दर्शन नालकंडे, मोहित शर्मा, नूर अहमद, मोहम्मद शमी, ये जो Playing 11 है ये आप लोगों को गुजरात टाइटंस की देखने को मिलेगी। वहीं मुंबई इंडियंस की जो Playing 11 रहेगी, Rohit Sharma, Ishan Kishan, Cameron Green, Surya Kumar Yadav, Tim David, Tilak Varma, Chris Jordan, Hrithik Shokeen, Piyush Chawla, Jason Behrendorff, Akash Madhwal. Akash Madhwal को नया नया शामिल किया गया और आकाश माधवाल काफ़ी अच्छी गेंदबाजी कर रहे हैं और काफ़ी शानदार परफॉर्मेंस कर रहे हैं। और वहीं मोहम्मद शमी अच्छे फॉर्म में हैं और साथ में मोहित शर्मा भी अच्छे फॉर्म में हैं, दर्शन नालकंडे भी अच्छे फॉर्म में हैं, नूर अहमद भी अच्छे फॉर्म में हैं गुजरात टाइटंस की तरफ से। और दोनों की टीम में बैटिंग ऑर्डर काफ़ी बेहतरीन है। रोहित शर्मा भी फॉर्म में आ चुके हैं, ईशान किशन भी फॉर्म में आ चुके हैं, कैमरन ग्रीन भी अच्छी बल्लेबाजी कर रहे हैं, सुमन सूर्य कुमार यादव भी अच्छी बल्लेबाजी कर रहे हैं, वहीं तिलक वर्मा बहुत अच्छी बल्लेबाजी कर रहे हैं। और वहीं अगर शुभमन गिल के बारे में अगर बात करें गुजरात टाइटंस में तो शुभमन गिल अच्छी बल्लेबाजी कर रहे हैं, रिद्धिमान साहा भी अच्छी खासी भूमिका में दिख रहे हैं, हार्दिक पांड्या भी अच्छी कर रहे हैं और साथ में डेविड मिलर की भी जो बल्लेबाजी है वो अच्छी है, क्योंकि दोनों की जो टीम है, टीम लाइनअप है, दोनों की काफ़ी खतरनाक टीम है, दोनों की जो टीम है वो काफ़ी बेहतरीन है और दोनों में कांटे की टक्कर होने वाली है गुजरात टाइटंस और मुंबई इंडियंस के बीच में, क्योंकि पिछले साल IPL का खिताब विजेता टीम है गुजरात टाइटंस और वहीं मुंबई इंडियंस 5 बार खिताब जीत चुकी है। और जो भी टीम जीतेगी वो IPL फाइनल खेलेगी चेन्नई सुपर किंग के साथ, क्योंकि चेन्नई सुपर किंग जो है वो फाइनल में पहुंच चुकी है। ये क्वालिफायर्स का दूसरा मुकाबला, मुकाबला है जो मुकाबला आज शाम 7:30 बजे से खेला जाएगा और जो भी टीम मुकाबला जीतेगी साथ में वो फाइनल में पहुंच जाएगी और फाइनल भी जीत सकती है। तो अभी 3 दावेदार हैं IPL के, IPL 2023 के खिताब के। देखते हैं कि आखिरकार कौन सी टीम क्वालिफाई करती है, कौन सी टीम जीतती है। और आप लोग जो कमेंट करके बताएं कि आप लोग को क्या लगता है कि इस साल का जो IPL का खिताब है वो कौन सी टीम जीतेगी। अभी Qualifier 2 में एक तरफ हार्दिक पांड्या की टीम है और एक तरफ रोहित शर्मा की टीम है और मुकाबला जो है वो लाजवाब होने वाला है। Playing 11 की तो जानकारी मैंने आप लोग को दे दी। तो चलिए आज के वीडियो, वीडियो में बस इतना ही, फिर मिलते हैं दूसरे वीडियो को लेकर के। तब तक के लिए आप लोग अपना ख्याल रखें।